Hey what's up guys, Sunvid here. So आज हम बात करने वाले हैं windows eleven के बारे में, और ये अभी अनवील किया था माइक्रोसॉफ्ट ने और इसके ऊपर पहले ही लीक्स आ चुके थे, बट मैं ऑफिशियल कंफर्मेशन की वेट कर रहा था कोई भी वीडियो डालने से पहले, क्योंकि वो फाइनल नहीं होते। और गाइस मैं जानता हूँ मेरी बहुत ज़्यादा ऑडियंस मैकबुक्स में इंटरेस्टेड है, सो मैं इसका कंपैरिजन Mac O S के साथ करूँ। और गाइस शुरुआत करने से पहले अगर आप इस चैनल पे सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, और अगर आपको आज का कंटेंट पसंद आता है तो वीडियो पे लाइक भी ज़रूर दबा देना। सो गाइस शुरुआत करते हैं, चेंज क्या हुआ है और वो Mac O S से कैसे कंपेयर होता है वो मैं आपको आज वीडियो में बताऊंगा, और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा। सो, सबसे पहला जो आपको चेंज दिखेगा इस वीडियो में, जो भी इन्होंने windows eleven के बारे में दिखाया है, वो है कि जो भी interface है, लेआउट है, ui है, वो सब चेंज हो गया है। सो, ये थोड़ा मिनिमलिस्टिक और क्लीन डिज़ाइन चाह रहे हैं और थोड़ा ग्लास टाइप फिनिश चाह रहे हैं। सो, आप देख सकते हैं जैसे Mac O S में होता है, बीच में सारे नीचे की तरफ आइकन्स होते हैं, वो डॉक सा जो होता है उसके अंदर आइकन्स होते हैं, इन्होंने भी वही कर दिया है। सो एक क्लीनर लुक चाह रहे हैं ये भी, जो कि I think एक स्टेप है राइट डायरेक्शन में, और ये काफ़ी कुछ करता है। जैसे कि Mac O S का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है कि कोई अभी टच सपोर्ट नहीं है। सो मैकबुक आता ही नहीं जिसमें टच हो, और जो आईपैड है उसके अंदर आईपैड ओ एस डलता है। विंडोज़ में आप टच भी यूज़ कर सकते हैं, लैपटॉप्स आते हैं, H P Envy X three sixty होता है, वो चीपर रेंज में भी आते हैं। अगर आपको ऐसा कुछ चाहिए जो आपका आईपैड और एक लैपटॉप दोनों का काम करे तो आपके पास ऑप्शन है। Mac O S में आपके पास ऐसा ऑप्शन नहीं है। सो, उन्होंने इसके लिए क्या किया है, जैसे जो मेरे एक्सटर्नल मॉनिटर वाली आपने एक वीडियो देखी होगी एल जी की, वो अगर नहीं देखी है तो वो आप चेकआउट कर सकते हैं मेरे चैनल पे। सो, उसमें मैंने दिखाया था कि आप लेआउट्स अपने स्क्रीन को कर सकते हैं, उसमें को डिवाइड कर सकते हैं, उसके साथ बॉक्सेस बना सकते हैं जिसमें आप अलग अलग काम कर सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। अब वो एक अल्ट्रा वाइड स्क्रीन थी इसलिए वो बहुत ज़्यादा सेंस बनाता है, और वो एल जी का खुद का सॉफ्टवेयर है। तो विंडोज़ ने उसको sort of in built feature डाल दिया है। ये मैंने यूज़ किया हुआ है पहले और ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। सो विंडोज़ के अंदर ही वो आ जाना ऑब्वियसली काफ़ी अच्छा है, वो Mac O S में नहीं है, बट uh, उसमें गूगल का जो सॉफ्टवेयर है, क्रोम ओ एस है, इन सब में है वो। सो, ये था मेजर डिफरेंस ui में। और ui जो है वो मेरे हिसाब से फार बेटर है जो पिछली विंडोज़ टेन की ui थी। सो, अगर आपको नहीं पता, so Windows seven, Windows Vista, Windows ten, इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस थे, क्योंकि विंडोज़ विस्टा बहुत ही एक फ्लॉप, मैं फ्लॉप नहीं बोलना चाहूँगा बट बहुत ही डिसअपॉइंटिंग ऑपरेटिंग सिस्टम निकला था। सो विंडोज़ टेन में रश हुआ था एंड विंडोज़ सेवन बहुत ज़्यादा लोगों ने यूज़ करी थी इसी चक्कर में। सो Windows seven, Windows ten दोनों अच्छी थी। अब ये windows eleven भी अच्छी लग रही है और होपफुली ये विंडोज़ विस्टा जैसी नहीं होगी। सो विंडोज़ विस्टा चाहे वो थोड़ी सी इससे रिजेंबल करती है, थोड़े ग्लास वाले फीचर्स हैं, पर फिर भी I don't think कि उसकी जो भी चीज़ें हैं वो इससे रिलेटेड हैं। और गाइस विस्टा जैसी परफॉर्मेंस हम एक्सपेक्ट नहीं करना चाहेंगे इस विंडोज़ इलेवन में। सो uh, जो भी इन्होंने दिखाया है वो एक क्लीन ui दिखाया है। आपको आइकन्स भी दिख गए होंगे, आपको टीम्स का आइकन दिख गया होगा। सो, आप I think अपनी यूनिवर्सिटी में या अपने वर्क एनवायरनमेंट में टीम्स काफ़ी यूज़ करते होंगे। सो, वो इन बिल्ट डाल दिया है और विजिट्स डाले हैं, जैसे मैंने बताया था ट्रांसपेरेंट ग्लास लाइक डिज़ाइन डाला है। सो, ये सब एक अच्छे वे में है एंड हाँ, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो आपका ui होगा वो विंडोज़ टेन से पर्सनली मेरे को तो जो लगता है कि बहुत ही ज़्यादा बेटर है। एंड I think ये सही अप्रोच है विंडोज़ की तरफ से, कंसिडरिंग पिछले कुछ सालों में काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म मिला है इनको। चाहे विंडोज़ टेन अच्छी थी बट Mac O S के आगे ये बिल्कुल भी स्टैंड नहीं कर पा रही थी। सो, एक अच्छा क्लीन रिफ्रेश है। एंड आप जैसे देख सकते हैं स्क्रीन पे बहुत सारे टच स्क्रीन वाले कंट्रोल्स होते हैं। ये एक बहुत ही बड़ा बेनिफिट है अगर आप देखो Mac O S से कंपेयर करो तो। सो, अगर आपको ये सब पसंद है तो आप प्रॉबेबली विंडोज़ ही चूज़ करें। एंड इसमें एक और चीज़ है, जो सरफेस वाले लैपटॉप्स हैं और जो भी उसके अलग से कीबोर्ड्स आते हैं वो डिटैच हो जाता है। सो उसके लिए ये काफ़ी काफ़ी यूज़फुल हो जाता है, आपको टच साथ में मिलता है। सो उन सिनारियोज़ में ये काफ़ी बेनिफिशियल होता है। एंड गाइज टच स्क्रीन ऐसा नहीं है विंडोज़ टेन में नहीं आता था, बट बेटर इम्प्लीमेंटेशन है। उसका सबसे बड़ा रीज़न है क्योंकि अब ऐप्स भी आ गई हैं। सो, जो सबसे बड़ा चेंज मेरे को लगा विंडोज़ इलेवन में वो है एंड्रॉयड ऐप्स। सो जो एंड्रॉयड ऐप्स है वो डायरेक्टली नहीं आई बट वो अमेज़ॉन के थ्रू आ रही हैं। सो, जो आपको प्ले स्टोर दिखता है अपने फ़ोन में, एंड्रॉयड फ़ोन में, सो वो आपको नहीं दिखेगा, बट उसकी जगह एक अमेज़ॉन का स्टोर दिखेगा जिसके अंदर ऐप्स हैं। सो, क्योंकि वो विंडोज़ के अंदर है, सो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एटलीस्ट सारी मेजर ऐप्स फटाफट उसके अंदर आ जाएंगी। ये सिमिलर सिनारियो है जो एप्पल सिलिकॉन के साथ हुआ था, जिसमें आपका बहुत सारी ऐप्स थी जो स्टार्टिंग में सपोर्ट नहीं कर रही थी, अजीब अजीब सी चल रही थी। सो उन सब का सपोर्ट आते जा रहा है, ऐप्स ऐड होती जा रही हैं। सो आप अपने आई ओ एस की, आईपैड ओ एस की, इन सब की ऐप्स अब मैकबुक में चला सकते हैं। अभी भी वो परफेक्ट नहीं है, उसमें बहुत सारे अपडेट्स आते रहते हैं, कीबोर्ड के शॉर्टकट्स आते रहते हैं, और जो बहुत ही नीश ऐप्स हैं आपको वो बहुत ज़्यादा टाइम तक ढंग से चलते हुए नहीं दिखेगी। बट ये जो एंड्रॉयड वाला है इसमें भी फाइनली ऐप्स आ गई हैं। सो जैसा इन्होंने दिखाया था, आप टिकटॉक चला सकते हैं, इंस्टाग्राम चला सकते हैं, ये सब आप विंडोज़ पे चला सकते हैं, बट ये अमेज़ोन के थ्रू है। सो, अब ये देखने का एक सॉर्ट ऑफ सिनारियो है कि आपको ये ऐप्स फ्री में मिलती हैं या पेड मिलती हैं, ये कैसे होता है, इनका प्राइसिंग मॉडल क्या होगा। बट अभी के लिए जो भी एंड्रॉयड वाली सारी ऐप्स हैं वो आपको अमेज़ोन के थ्रू मिल जाएंगी, एंड ये काफ़ी बड़ा स्टेप अप है। सो आप एक चीज़ और देख सकते हैं, अब यहाँ पे अब सिर्फ Mac O S versus Windows eleven नहीं रहा, ये I O S, iPad O S versus Android भी हो चुका है। सो, ये एक और एस्पेक्ट है जो आप कंसिडर कर सकते हैं। एंड एक चीज़ और ऐड करी है जिसका नाम है auto H D R. So H D R आपके टीवी को सपोर्ट करना चाहिए सबसे पहली चीज़ इसके लिए, और ये बेसिकली एच डी कंटेंट को एच डी आर में चेंज कर सकता है। एंड I don't think कि ये नेटिवली उतना अच्छा कर पाएगा, ये एक सॉफ्टवेयर एनहांसमेंट है और आपका ग्राफिक कार्ड इसको सपोर्ट करना चाहिए, बट फिर भी कुछ ना होने से ये काफ़ी काफ़ी बेटर है। सो, ये थी मेन चीज़ ऑटो एच डी आर की, एंड ये जो भी परफॉर्मेंस इसकी होगी वो हमारे को देखने को पता चलेगा एक स्टेबल बिल्ड में। अभी बीटा बिल्ड आई हुई है, सो वो मैं रिकमेंड नहीं करता कि आप जाते ही डाउनलोड कर लें। आपको जब आपका विंडोज़, अगर आपके पास टेन है और आपका लैपटॉप पिछले दो तीन साल पुराना ही है, सो आपको एक विंडोज़ इलेवन अपग्रेड मिल जाएगा। सो जैसे मैंने वो एच पी की वीडियो बनाई थी जो मैं रिकमेंड कर रहा था लैपटॉप, क्योंकि वो एक ऐसे बजट में था और काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्टिविटी के लिए अच्छा था। सो वो वाला जो लैपटॉप है फॉर एग्ज़ाम्पल, उसके लिए आपको विंडोज़ इलेवन अपडेट फ्री में मिल जाएगा। तो ये काफ़ी सही चीज़ है। एंड अगर आप विंडोज़ इलेवन अलग से ख़रीदना चाहें सो वो ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ेगी, उससे बेटर होगा कि आप विंडोज़ टेन ख़रीद लीजिए और सीधा अपग्रेड कर लीजिए। सो विंडोज़ के बहुत ज़्यादा फ़ायदे भी होते हैं और कई चीज़ें होती हैं कि ये ज़्यादा ओपन है Mac O S से, एंड आपको उतनी सिक्योरिटी नहीं मिलती, वो एक डाउनग्रेड है। अगर आप सिक्योरिटी के बारे में बहुत कंसर्न्ड है, जो आपको होना चाहिए मेरे हिसाब से, तो वो आपको इतना नहीं मिलता विंडोज़ में। Mac O S में ऐसा नहीं है वायरस नहीं आते, ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है। मैंने एक बहुत ही नए वायरस के बारे में वीडियो भी बनाई थी एंड वो जो सिल्वर स्पैरो वायरस था वो नए एप्पल सिलिकॉन को टारगेट करता था। सो, ऐसा नहीं है Mac O S में वायरस नहीं आते, बट वो फिर भी इससे काफ़ी ज़्यादा सिक्योर है। सो, जो Mac O S है, आई ओ एस है, वो मेरे हिसाब से ज़्यादा स्टेबल होते हैं और ज़्यादा सिक्योर होते हैं विंडोज़ और एंड्रॉयड से। ये एक नोन फैक्ट है। इसके प्रोज़ और कॉन्स दोनों आते हैं। अगर आपको सिक्योरिटी के बारे में थोड़ा सा भी है तो आप ऑब्वियसली Mac O S और आई ओ एस पे जाएं, वो नो डाउट ज़्यादा सिक्योर है। एप्पल एक अलग से सेक्शन रखती है अपने जो भी उनकी प्रेजेंटेशंस होती हैं कि उन्होंने और सिक्योर और और प्राइवेसी कैसे एनहांस करी है अपने आईफोन्स में, मैकबुक्स में, आईपैड ओ एस में, वो ये वाला सेक्शन ज़रूर रखते हैं। windows 11 एंड्रॉयड उसमें ये केस नहीं है। इसके थोड़े से रीजंस हैं। एक रीज़न ये है कि विंडोज़ और एंड्रॉयड को काफ़ी सारे अलग अलग डिवाइसेस यूज़ करते हैं। एप्पल अपना डिवाइस खुद बनाती है, उनका खुद का सॉफ्टवेयर होता है, उनका खुद का हार्डवेयर होता है। सो ये काफ़ी बड़ा रीज़न है प्राइवेसी और स्टेबिलिटी के मामले में। सो, जो सबसे बड़ा पॉइंट है जो आपको कंसिडर करना चाहिए, और I think अगर आप विंडोज़ को बहुत ही ज़्यादा सीरियसली ले रहे हैं और आप वेट कर रहे हैं कि windows 11 आएगी और वो Mac O S जैसी होगी, सो जो सबसे बड़ा इशू यहाँ पे आता है वो है स्टेबिलिटी का। सो, मैंने अपनी पिछली वीडियोस में बता रखा है कि Mac O S बहुत स्टेबल है और आप अपनी लैपटॉप की लिड बंद कर दीजिए, आप अगले दिन सुबह उसे फिर से खोलिए, आप अपने काम पे लग जाइए, आपको ज़्यादा फ़र्क नहीं पता चलेगा। विंडोज़ में ऐसी चीज़ नहीं होती। सो, अगर आप Mac O S में ऐसा कुछ करते हैं आपकी बैटरी ड्रॉप होती है एक या दो परसेंट। विंडोज़ में बैटरी भी ज़्यादा ड्रॉप होती है, सिस्टम भी रीस्टार्ट हो जाते हैं, वो ऐप्स भी नहीं खुली होती जो पहले खुली होती थी। Mac O S आपको चाहे उन्होंने सिस्टम अपडेट कर दिया, वो आपको सारी ऐप्स वहीं छोड़ के देगा जहाँ पे आपने अपनी लिड बंद करी थी। सो, ऐसी कई चीज़ें हैं जो कि एक स्टेबल ओ एस में बहुत ज़्यादा एडवांटेज देती है। यही चीज़ मेरे को थोड़ी Mac O S की तरफ ज़्यादा अच्छी लगती है। एंड इसका फिर से एक लॉस है कि आप एक एप्पल इकोसिस्टम में आ जाते हैं, आप उतनी चीज़ें नहीं कर सकते, सारी चीज़ें पेड की तरफ ज़्यादा होनी शुरू हो जाती हैं। सो विंडोज़ में काफ़ी कुछ फ्री भी होता है, आप कुछ ना कुछ करके उनको फ्री ले भी सकते हैं। Mac O S में इतने ऑप्शंस नहीं होते। ये बहुत ही टाइट नेट इकोसिस्टम है और ये पूरा एप्पल के साथ गवर्नड है, इन्हीं का हार्डवेयर है, इन्हीं का सॉफ्टवेयर है। सो, आपको स्मूथनेस मिलती है, फ्लेक्सिबिलिटी इतनी नहीं मिलती।
सो यही था guys main comparison Windows eleven का और Mac O S का। और जैसा मैंने बताया ये अब iOS versus Android भी हो गया है, क्योंकि दोनों की ऐप्स आ चुकी हैं दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम्स के अंदर, जो कि I think एक बहुत ही ज़्यादा लीप फॉरवर्ड है। और ऐप्स जब सपोर्ट करनी शुरू हो जाएंगी सो काफ़ी ज़्यादा आप अपने एक लैपटॉप के थ्रू कर सकते हैं एंड प्रोडक्टिविटी आपकी इंक्रीज़ हो सकती है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ आ गया हो कि आपको windows 11 के लिए वेट करने की ज़रूरत है या नहीं। एंड जिनके पास भी windows ten है वो बीटा वर्जन पे मेरे हिसाब से अभी ना जाएं, अपने आप स्टेबल बिल्ड आने दें, क्योंकि विंडोज़ में पहले ही कुछ ना कुछ चलता रहता है। अगर आप उनका बीटा वर्जन ज्वाइन करेंगे उसमें और आपको इश्यूज़ आएंगे, और अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें आपको कोई भी इंटरप्शंस नहीं चाहिए और आप ये नहीं चाहते कि आपकी ऐप्स क्रैश हों, आपके सॉफ्टवेयर्स क्रैश हों, सो बीटा वर्जन बिल्कुल भी मत डालना। अगर आपको प्ले करना है windows 11 के साथ तो आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। सो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको Mac O S पसंद है या विंडोज़, आपने अगर दोनों यूज़ करी हुई हैं और क्यों पसंद है, जो भी आपको ऑपरेटिंग सिस्टम पसंद है, तो इस बारे में कमेंट्स में ज़रूर बताना। और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो पे लाइक भी ज़रूर दबा देना और चैनल पे सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना ऐसे ही टेक्नोलॉजी वीडियोस के लिए। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thank you.